जय हिंद फौजियों। तो चलिए आज आपकी स्पेशल मैराथन क्लास आने वाली है। 17 अप्रैल आर्मी परीक्षा मैराथन GK जीएस टेस्ट जो है आज हमारा होने वाला है, जिसमें आज आपका देखो GK प्लस साइंस रहेगा, ठीक है। GK प्लस साइंस में क्या क्या, GK प्लस साइंस नहीं केवल GK रहेगा आज हमारा। इसमें आपके देखो इतिहास और भूगोल का सवाल जो है हम लोग देखने वाले हैं। इतिहास और भूगोल में पिछले सालों के अग्निवीर के सवाल देखेंगे जो पूछा गया था, खास करके हिस्ट्री और ज्योग्राफी में कंप्लीट हम लोग देखने वाले हैं। 2022 एंड 2023 आर्मी परीक्षा में पूछे हुए सवालों को करेंगे। जो भी सवाल देखो आपका 2022 और 2023 अग्निवीर आर्मी परीक्षा में पूछा गया है, उन सभी सवालों को जो है हम लोग करने वाले हैं। तो चलो एक एक बार जरा जल्दी से सारे लोग क्लास को शेयर कर दीजिएगा। देखिए आप लोग क्लास शेयर नहीं करते हैं, जो कि बहुत गलत बात है। सभी को क्लास को शेयर करना है अपने हर एक दोस्त तक। इसके साथ साथ सभी लोगों को जो है लाइक बटन जल्दी से प्रेस कर देना है। और जिन्होंने भी अभी तक भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट कर लेंगे। तो चलिए क्लास को, सेशन को शुरू करेंगे। याद रखिएगा आज हमारा इतिहास और भूगोल का सवाल रहेगा। और कितना सवाल रहेगा तो टॉप 70 क्वेश्चन करेंगे आज हम लोग। 70 सवाल हमारा होने वाला है, मैराथन हो जाएगा आज हमारा। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारा का सारा, और हर एक जो है आर्मी परीक्षा, अग्निवीर आर्मी परीक्षा में पूछा हुआ सवाल है। तो एक एक सवाल को नोट करते चलना और याद करते चलना, ठीक है, और बनाते चलोगे। तो चलो क्वेश्चन नंबर वन से शुरू कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन जो है यह देखो यहाँ पर दिया गया है,
वन मिला हुआ है आपको। महाराष्ट्र का सुकारत किसे कहा जाता है? Who is known as Sukarats of Maharashtra? Bal Gangadhar Tilak, Bipin Chandra Pal, Firoz Shah Mehta या फिर महागोविंद रानाडे। महाराष्ट्र का सुकारत किसे कहा जाता है? कौन है जिन्हें महाराष्ट्र के सुकारत के रूप में जाना जाता है? किसे महाराष्ट्र का सुकारत कहा जाता है? चलिए सभी लोग आंसर करेंगे और जल्दी से बताएंगे क्या होगा राइट आंसर। तो महाराष्ट्र का सुकारत जो है यह कहा जाता है देखो महागोविंद रानाडे जी को, जिन्होंने भी आंसर किया है डी को, उन्होंने बिल्कुल सही बताया है। चलिए अगला सवाल देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है। अगला सवाल है आपका कि भारत का प्राचीनतम दर्शन है। What is the oldest philosophy of India? न्याय, वैशेषिक, सांख्य या योग। भारत का प्राचीनतम दर्शन कौन सा है? इनमें से कौन सा ऐसा दर्शन है जो कि भारत का प्राचीनतम दर्शन माना जाता है? चलिए सभी लोग आंसर करेंगे और जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका आंसर। भारत का प्राचीनतम दर्शन कौन सा है? तो भारत का जो प्राचीनतम दर्शन है वो है देखो आपका सांख्य दर्शन। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी। चलिए अगला सवाल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपका यहाँ पे दिया हुआ है देखो कि अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? Where is Akbar tomb located? Agra, Delhi, Firoz Fatehpur Sikri या फिर सिकंदरा। जो अकबर का मकबरा है यह कहाँ पे स्थित है? जो अकबर का मकबरा है यह कहाँ पे है? चलिए जल्दी से आंसर कीजिए और बताइए कि जो अकबर का मकबरा है यह कहाँ पे स्थित है। तो जो अकबर का मकबरा है यह कहाँ पे है? बिल्कुल सही, क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी सिकंदरा। जो अकबर का मकबरा है ये सिकंदरा में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है। अगला सवाल मिला हुआ है आपको यहाँ पे कि सिखों के अंतिम गुरु कौन थे?
Who was the last guru of Sikhs? Guru Arjan Dev, Guru Gobind Singh, Guru Tegh Bahadur या फिर गुरु हरकिशन राय। सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? सिखों के अंतिम गुरु निम्न में से कौन थे? चलिए सबको आंसर करेंगे और जल्दी से बताएंगे क्या होगा यहाँ पे। सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? तो सिखों के जो अंतिम गुरु थे वो है देखो गुरु गोविंद सिंह जी। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी गुरु गोविंद सिंह। ठीक है, ये सिखों के अंतिम गुरु और सिखों के दसवें गुरु थे। चलिए अगला सवाल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया हुआ है। एक चीज याद रखिएगा कि गुरु अर्जुन देव जो है ये पांचवें गुरु थे। ठीक है, इनका पूछा जाता है, क्वेश्चन दिया गया है कि सिखों के पांचवें गुरु कौन थे, तो याद रखिएगा गुरु अर्जुन देव। ठीक है, और अंतिम गुरु और दसवें गुरु कौन थे? तो वो थे गुरु गोविंद सिंह। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिला हुआ है देखो कि भारतीय शास्त्रीय शास्त्रीय नृत्य की प्राचीनतम शैली है। Which of which is the oldest form of Indian classical dance? Odissi, Kuchipudi, Bharatanatyam या कथकली। भारतीय शास्त्रीय नृत्य की सबसे प्राचीन शैली कौन सी है? भारतीय शास्त्रीय नृत्य की सबसे प्राचीनतम शैली कौन सी है? चलिए सबको करेंगे आंसर, क्या होगा जल्दी से बताएंगे। भारतीय शास्त्रीय नृत्य की जो है सबसे प्राचीनतम शैली कौन सी है? जल्दी से आंसर करें सबको, क्या होगा राइट आंसर? तो भारतीय शास्त्रीय नृत्य की जो प्राचीनतम शैली है वो है देखो आपका भरतनाट्यम। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी भरतनाट्यम। ठीक है, हो गया सभी का। चलिए अगला सवाल देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है। ये क्वेश्चन है आपका कि बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक थे। Who was the originator of Bhakti movement in Bengal? Chaitanya, Ramanand, Namdev या फिर रामानुज। बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? निम्नलिखित में से कौन है जो कि बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक के रूप में जाने जाते हैं? चलिए जल्दी से आंसर कीजिए और बताइए क्या होगा राइट आंसर। तो बंगाल में जो भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक हैं वो हैं देखो चैतन्य। कौन थे? तो वो थे चैतन्य। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए चैतन्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है। अगला सवाल मिला हुआ है आपको देखो कि मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक का लेखक कौन था? Who was the author of the book Mudra Rakshas? Vishakh Dutt, Kautilya, Banabhatta या फिर कल्हण। जो मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक है इसके लेखक कौन थे? मुद्रा राक्षस के नामक मुद्रा राक्षस पुस्तक के लेखक जो है कौन है? चलिए जल्दी से आंसर करें, क्या होगा राइट आंसर। इस क्लास की जो पीडीएफ है वो आपको रात नौ बजे तक टेलीग्राम ग्रुप पे सेंड कर दी जाएगी। सभी टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो मुद्रा राक्षस जो पुस्तक है उसके लेखक है विशाख दत्त। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे, जय हिंद का नारा किसने दिया? Who gave the slogan of Jai Hind? Subhash Chandra Bose, Jawaharlal Nehru, Motilal Nehru या फिर महात्मा गांधी। जय हिंद का नारा निम्न में से किसके द्वारा दिया गया? जो जय हिंद का नारा है ये किन्होंने दिया है? चलिए जल्दी से आंसर करें और बताएं क्या होगा राइट आंसर। जय हिंद का जो नारा है यह किसके द्वारा दिया गया है? तो जय हिंद जो नारा है यह दिया गया है देखो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा। क्या राइट आंसर होगा? तो ऑप्शन ए।
चलिए अगला सवाल देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे ये मिला हुआ है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Who was the governor general of India during the revolt of 1857? Lord Dalhousie, Lord William Bentinck, Lord Canning या फिर लॉर्ड लिटन। जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल के रूप में कौन जाने जाते हैं? तो कौन थे? तो वो थे देखो आपके लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। जो लॉर्ड कैनिंग है ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल थे। अब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो यह प्रारंभ हुआ था देखो मेरठ से, ठीक है। चलिए अगला सवाल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, यह दिया हुआ है आपको कि मालगुडी डेज के रचनाकार कौन है? Who is the creator of Malgudi Days? Mulk Raj Anand, R K Narayan, R K Laxman या फिर मुकुल केसवन। जो मालगुडी डेज है उसके रचनाकार कौन है? जो मालगुडी डेज है उसके रचनाकार के रूप में कौन जाने जाते हैं? चलिए जल्दी से आंसर करें और सबको बताएं क्या होगा राइट आंसर। मालगुडी डेज के रचनाकार कौन है? तो जो मालगुडी डेज है इसके रचनाकार हैं देखो आर के नारायण। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी आर के नारायण। चलिए अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंध नहीं है? Which place is not associated with Gautam Buddha? Sarnath, Bodhgaya, Kushinagar या फिर पावापुरी। कौन सा स्थान है जो कि गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है? कौन सा ऐसा स्थान है जो कि गौतम बुद्ध से संबंध नहीं रखता है? चलिए जल्दी से आंसर कीजिए और बताइए क्या होगा राइट आंसर। कौन सा स्थान है जो कि गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है? तो वह स्थान है देखो आपका पावापुरी। जो पावापुरी है ये आपका गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है, ये है आपका कि भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? Who is called the father of modern education in India? Charles Grant, Marshman, William Jones या फिर जॉन मार्शल। भारत में जो आधुनिक शिक्षा है उसके जन्मदाता किस कौन माने जाते हैं? भारत में आधुनिक शिक्षा के जन्मदाता के रूप में किसे जाना जाता है? चलिए जल्दी से आंसर कीजिए और बताइए क्या होगा यहाँ पे। भारत में जो आधुनिक शिक्षा है उसके जन्मदाता के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये देखो जाने जाते हैं चार्ल्स ग्रांट, ठीक है। भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता किसे बोला जाता है? तो वो बोला जाता है चार्ल्स ग्रांट को। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई वर्ष। Indian National Congress was established in the year 1865, 1867, 1885 या फिर 1887। जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है उसकी स्थापना कब की गई? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो है स्थापना कब हुई थी? चलिए क्या होगा राइट आंसर सभी लोग करेंगे। क्या होगा यहाँ पे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना है वह कब हुई थी? तो यह हुई थी देखो 1885 में। क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर? तो यह है ऑप्शन सी 1885 में। चलिए अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिला हुआ है, देखो क्वेश्चन है आपका कि गुलामगिरी का लेखक कौन था? Who was the author of Gulamgiri? Ambedkar, Jyotiba Phule, Mahatma Gandhi या फिर पेरियार। जो गुलामगिरी नामक पुस्तक इसके लेखक कौन थे? जो गुलामगिरी है यह किसके द्वारा लिखा गया है? चलिए क्या होगा राइट आंसर बताइए सभी लोग। गुलामगिरी के लेखक के रूप में कौन जाने जाते हैं? तो जो गुलामगिरी है इसके लेखक हैं देखो ज्योतिबा फुले। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी ज्योतिबा फुले। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, यह आपको दिया गया है कि भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था?
Who started the first newspaper in India? Dada Bhai Naoroji, Syed Ahmad Khan, Rabindranath Tagore या फिर जेम्स हिक्की। भारत में जो पहला समाचार पत्र है किसके द्वारा शुरू किया गया? भारत में जो पहला समाचार पत्र है इसको किसने शुरू किया था? तो भारत में जो पहला समाचार पत्र है इसको देखो शुरू किया गया जेम्स हिक्की के द्वारा। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी जेम्स हिक्की। इन्होंने पहला समाचार पत्र प्रकाशित किया था, याद रखिएगा बंगाल गजट। ठीक है, कौन सा प्रकाशित किया गया था? तो बंगाल गजट। एक और क्वेश्चन इसी को पूछता है, जिस प्रकार पूछा कि भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया तो जेम्स हिक्की हो गया। उसी प्रकार आपसे पूछा जाएगा कि बंगाल गजट जो है इसको किसने शुरू किया था, तो इसको शुरू किया गया था जेम्स हिक्की के द्वारा ही, यही समाचार पत्र का नाम था। ठीक है, अब यहाँ पे बंगाल गजट कब शुरू हुआ? तो यह शुरू हुआ था देखो 1780 में, सभी याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया हुआ है। अगला सवाल है आपका, वेदों की ओर लौटो यह नारा किसने दिया था? Return to the Vedas who give the slogan. Raja Ram Mohan Roy, Dayanand Saraswati, Vivekananda या फिर रामकृष्ण परमहंस। वेदों की ओर लौटो यह नारा जो है किसके द्वारा दिया गया? वेदों की ओर लौटो यह नारा किसने दिया था? तो वेदों की ओर लौटो यह जो नारा है यह नारा दिया गया दयानंद सरस्वती जी के द्वारा। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी दयानंद सरस्वती। चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे, ये आपका यहाँ पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? When was the battle of Haldi Ghati fought? 1526, 1576, 1605 या फिर 1660। जो हल्दी घाटी का युद्ध है इसको कब लड़ा गया? जो हल्दी घाटी का युद्ध है यह कब हुआ था? क्या होगा राइट आंसर बताइए सभी लोग। हल्दी घाटी का जो युद्ध है यह कब लड़ा गया है? तो हल्दी घाटी का जो युद्ध है यह लड़ा गया था 1576 में। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी 1576। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे यह दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि है, which is the oldest script of India? Sindhi, Prakrit, Kharosthi या ब्राह्मी। भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि कौन सी है? निम्नलिखित में से भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि कौन सी है? क्या होगा राइट आंसर बताइए सभी लोग। भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि जो है निम्न में से कौन सी है? क्या होगा आंसर? जल्दी से करेंगे, सभी लोग करेंगे। भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि कौन सी है? तो भारत की जो सर्वाधिक प्राचीन लिपि है वो है देखो आपकी ब्राह्मी। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे यह दिया गया है कि भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की? Who discovered the sea route of to India? Columbus, Magellan, Vasco da Gama या फिर थॉमस मूर। भारत की जो समुद्री मार्ग है इसकी खोज किसके द्वारा की गई? भारत के समुद्री मार्ग की जो खोज है निम्नलिखित में से किसने की है? क्या होगा राइट आंसर? तो आप सबको लगभग इसका आंसर पता ही है, वास्को डी गामा। ठीक है, भारत के जो समुद्री मार्ग इसकी खोज किसने की? तो वास्को डी गामा ने की है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है, 21 नंबर सवाल मिला हुआ है आपको। देखो, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने गुरुमुखी लिपि प्रारंभ की? Which of the following Sikh guru introduced Gurmukhi script? Guru Nanak, Guru Amardas, Guru Ramdas या फिर गुरु अंगद।
जो गुरुमुखी लिपि है इसको किसके द्वारा आरंभ किया गया था? जो गुरुमुखी लिपि है इसको किसने प्रारंभ किया? गुरुमुखी लिपि जो है इसको किसके द्वारा लाया गया था? चलिए सबको ही करेंगे आंसर, क्या होगा यहाँ पे जो है सबको बतानी है। तो जो गुरुमुखी लिपि है इसको देखो प्रारंभ किया गया था गुरु अंगद जी के द्वारा। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, अगला सवाल जो कि आपका है यहाँ पे कि लोधी वंश का संस्थापक कौन था? Who was the founder of Lodi dynasty? Ibrahim Lodi, Sikandar Lodi, Bahlol Lodi या फिर डी में है इनमें से कोई नहीं। जो लोधी वंश है इसकी स्थापना किसने की? लोधी वंश के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन है? जो लोधी वंश है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई? जो लोधी वंश है इसकी स्थापना किसने की है? लोधी वंश के संस्थापक कौन है? क्या होगा राइट आंसर जल्दी से बताइए। जो लोधी वंश है इसकी स्थापना किसने की? लोधी वंश के संस्थापक कौन है? तो जो लोधी वंश है इसके संस्थापक है देखो बहलोल लोधी। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी बहलोल लोधी हो गया सभी का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। अगला सवाल यहाँ पे है आपका, यह दिया गया है देखो क्वेश्चन है कि पलासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? Who led the English army in the battle of Plassey? Robert Clive, Hector Munro, Warren Hastings या फिर इनमें से कोई नहीं। जो पलासी की लड़ाई हुई सत्रह सौ सत्तावन में, इसमें अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? पलासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में जो हुई इसमें अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? तो इसमें नेतृत्व किया है देखो अंग्रेजी सेना का सत्रह सौ सत्तावन में रॉबर्ट क्लाइव ने। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए रॉबर्ट क्लाइव। चलिए अगला सवाल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे ये दिया गया है, हमारा राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम कहाँ से संकलित है? Where is our national song Vande Mataram compiled? Chitra से, गोदान से, डाकघर से या फिर आनंद मठ से? जो हमारा राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम यह कहाँ से लिया गया है? हमारा राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम जो है कहाँ से लिया गया है, किससे संकलित है? जिन्होंने अभी तक भी क्लास को सेशन को लाइक नहीं किया वो जल्दी से लाइक बटन प्रेस करिए, उसके साथ साथ शेयर कर दीजिएगा अपने और फ्रेंड्स के साथ। और जिन्होंने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर सेट कर लीजिएगा। तो हमारा जो राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है यह देखो आपका आनंद मठ से संकलित है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी आनंद मठ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है। ये क्वेश्चन है आपका कि रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन है? Who is the founder of Ramakrishna Mission? Bhupendra Dutt, Swami Vivekananda, Shri Barindra Ghosh या फिर डॉक्टर हेडगेवार। जो रामकृष्ण मिशन है इसके संस्थापक कौन है? रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो है किसके द्वारा की गई है? क्या होगा राइट आंसर बताइए जल्दी से। जो रामकृष्ण मिशन है इसके संस्थापक कौन है? रामकृष्ण मिशन की जो स्थापना है किसके द्वारा की गई है? क्या होगा राइट आंसर? तो लगभग सबको इसका आंसर जान रहे हैं, क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन बी स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा जो है रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई है। चलिए अगला सवाल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे यह दिया गया है कि कुतुब मीनार का निर्माण किस शासक ने पूरा कराया था?
Which ruler completed the construction of Qutub Minar? Qutubuddin Aibak, Iltutmish, Firoz Shah Tughlaq या फिर अलाउद्दीन खिलजी। जो कुतुब मीनार है इसका निर्माण किस शासक ने पूरा कराया? किस शासक के द्वारा जो है कुतुब मीनार का निर्माण पूरा करवाया गया था? चलिए क्या होगा राइट आंसर बताइए सभी लोग बिना किसी देरी के साथ। तो जो कुतुब मीनार का निर्माण है इसको पूरा देखिए करवाया है इल्तुतमिश ने। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी इल्तुतमिश, ठीक है, इसने पूरा करवाया था। और जो कुतुबुद्दीन ऐबक है इसने शुरुआत करवाया था, ठीक है, शुरू किसने करवाया तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने, और पूरा किसने करवाया तो इल्तुतमिश ने, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे, यह आपको दिया गया है देखो कि दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया? Who built the famous Jama Masjid of Delhi? Humayun, Shahjahan, Akbar या फिर इब्राहिम लोदी। जो दिल्ली में प्रसिद्ध जामा मस्जिद स्थित है उसका निर्माण किसने करवाया? दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो यह आप सबको पता है, क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी शाहजहां हो गया सभी का। चलिए अगला सवाल है आपका यहाँ पे, यह आपको दिया गया है देखो, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? In which script Hindi is written? Devanagari, Roman, Persian या फिर पाली। जो हिंदी है इसको किस लिपि में लिखा जाता है? जो हिंदी है इसे किस लिपि में संकलित किया जाता है? तो जो हिंदी है यह लिखा जाता है देखो देवनागरी लिपि में। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए देवनागरी। चलिए अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया गया है, ये क्वेश्चन है आपका कि शारदा सदन के संस्थापक कौन है? Who is the founder of Sharda Sadan? Ramabai, doctor Virendra Ghosh, doctor Hedgewar या फिर गोपाल कृष्ण गोखले। जो शारदा सदन है इसके संस्थापक कौन है? जो शारदा सदन है इसको किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो जो शारदा सदन है इसके संस्थापक है रमाबाई। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए रमाबाई। चलिए अगला सवाल है आपका यहाँ पे, यह दिया गया है आपको देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, यह किया गया है कि आईने अकबरी अकबरनामा किसकी रचना है? Aine Akbari Akbarnama is composition of whom? Alberuni, Abul Fazl, Kazi Nazrul Islam या फिर देवकी नंदन खत्री। जो आईने अकबरी या फिर अकबरनामा दोनों अलग, दोनों अलग अलग हैं, आईने अकबरी और अकबरनामा ये जो दोनों है यह किसकी रचना है? क्या होगा राइट आंसर बताइए जल्दी से। तो आईने अकबरी या फिर जो अकबरनामा है यह रचना है आपका देखो अबुल फजल का। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी अबुल फजल हो गया सभी का। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे, और जो कि आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है, इंडियन लीग के संस्थापक कौन है? Who is the founder of Indian League? Sisir Kumar Ghosh, Vyomesh Chandra Banerjee, Mahadev Govind Ranade या फिर भूपेंद्र दत्त। जो इंडियन लीग है उसके संस्थापक कौन है? इंडियन लीग की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई है? क्या होगा राइट आंसर बताइए सब कोई। इंडियन लीग जो है इसके संस्थापक कौन है? इंडियन लीग की जो स्थापना है किन्होंने करवाई? तो यह करवाई गई है देखो शिशिर कुमार घोष जी के द्वारा। किस किन्होंने की है? तो यह की गई है शिशिर कुमार घोष जी के द्वारा। हो गया सभी का। यहाँ पे कि विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है, the world's largest fresh water lake is Victoria, Superior, Baikal या फिर मिशिगन। विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील निम्न में से कौन सी है? चलिए सबको आंसर करेंगे और जल्दी से बताएंगे क्या होगा राइट आंसर।
तो क्या होगा यहाँ पे देखो, तो विश्व की जो सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वो है आपकी देखो सुपीरियर झील, ठीक है। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी। लेकिन ध्यान में रखिए कि ये फर्स्ट पे चलता है और ये आपका भी सेकंड पे बैकाल चल रहा है, ठीक है। ये आपकी कभी इसमें जो है कड़वाहट बढ़ती जा रही है इसके पानियों में, सुपीरियर कैस्पियन झील के पानियों में, जिस वजह से अब जो है बैकाल झील भी फर्स्ट नंबर पे आ, आने वाला है। लेकिन अभी की बात करोगे तो आपका पहले नंबर पर सुपीरियर झील, विश्व विश्व की जो सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वो आपकी सुपीरियर झील है। चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarter of forest survey of India located? New Delhi, Dehradun, Nagpur या फिर भोपाल। 2020 एंड आपकी 2021, इन दोनों सालों में क्वेश्चन आ रखा है, तो बताइए जल्दी से कि भारतीय वन संरक्षण विभाग जो है इसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है। सबको को आंसर करना है, सभी लोग बताएंगे भारतीय वन संरक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ है। तो यह देखो आपका स्थित है देहरादून में। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी देहरादून, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे, यह आपको दिया गया है कि टोडा जनजाति कहाँ पाई जाती है? Where is Toda tribe found? Nagaland, Jharkhand, Gujarat या फिर नीलगिरी पहाड़ियों में। जो टोडा जनजाति है यह कहाँ पे पाई जाती है? जो टोडा जनजाति है यह कहाँ पे निवास करती है? चलिए सबको आंसर करना है और जल्दी से बताना है क्या होगा यहाँ पे। जो टोडा जनजाति है ये कहाँ पे पाई जाती है? चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा। तो जो टोडा जनजाति है यह पाई जाती है नीलगिरी पहाड़ियों में। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी नीलगिरी पहाड़ियाँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे, यह आपको दिया गया है देखो कि जीएसटी का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of GST? Goods and service tax, goods sales tax, grand sales tax या फिर जनरल सेल्स टैक्स। जीएसटी का पूर्ण रूप क्या है? चलिए सबको बताना है क्या होगा राइट आंसर। जीएसटी का फुल फॉर्म क्या होता है? जीएसटी का पूर्ण रूप जो है क्या होगा? तो जीएसटी का जो फुल फॉर्म है वो होता है देखो गुड्स एंड सर्विस टैक्स। क्या हो गया राइट आंसर? तो option A goods and service tax. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे, यह दिया गया है आपको कि एशियाई खेल पहली बार कहाँ आयोजित हुए? Where was the Asian Games held for the first time? New Delhi, Manila, Tokyo या फिर जकार्ता। जो एशियन खेल हैं यह पहली बार कहाँ आयोजित हुए थे? जो एशियन खेल हैं यह पहली बार कहाँ पे ऑर्गेनाइज किए गए थे? तो जो एशियन खेल हैं यह देखिए पहली बार आयोजित हुए थे नई दिल्ली में। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए नई दिल्ली, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ेंगे। अगले सवाल पे, ये आपका यहाँ पे है। अगला सवाल आपको दिया गया है कि भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है। Which state is the largest producer of sugar cane in world? Bihar, Punjab, Maharashtra या फिर उत्तर प्रदेश। बिहार में गन्ने का उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा, सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? कौन सा ऐसा राज्य है जहां पर कि भारत में सबसे अधिक गन्ने का उत्पादन होता है? क्या होगा राइट आंसर बताइए जल्दी से, क्या है यहाँ पे सही आंसर? तो भारत में गन्ने का जो सर्वाधिक उत्पादन है ये देखो होता है उत्तर प्रदेश में। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है कि विश्व में कोयला उत्पादन में अग्रणी देश है, which is the leading country in coal production in the world. चीन, यहाँ पे यूएसए लिखा हुआ है, यूएसए, या फिर भारत या फिर रूस। विश्व में कोयला उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? कौन सा ऐसा देश है जहां पर कि कोयला का सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है? क्या होगा राइट आंसर सभी को बतानी है, बिना किसी देरी के साथ आंसर करिए और बताइए कि विश्व में कोयला का जो उत्पादन है वो अग्रणी देश कौन सा है, सबसे अधिक कोयला का उत्पादन जो है किस देश में होता है? तो सबसे अधिक जो कोयला का उत्पादन है ये होता है चीन में। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए चाइना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, अगला सवाल आपको दिया गया है, ये क्वेश्चन है आपका कि दक्षिण भारत का मैनचेस्टर है, is Manchester of South India, Coimbatore, Madurai, Bengaluru या फिर चेन्नई। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कौन सा है? निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा है जो कि दक्षिण भारत के मैनचेस्टर के रूप में जाना जाता है? क्या होगा राइट आंसर बताइए जल्दी से, क्या होगा यहाँ पे? दक्षिण भारत का मैनचेस्टर जो है किसे कहा जाता है? दक्षिण भारत के मैनचेस्टर के रूप में कौन जाना जाता है? तो दक्षिण भारत का जो मैनचेस्टर है वह देखो आपका कोयम्बटूर होता है। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए कोयम्बटूर। ठीक है, यहीं पर एक चीज याद रखिएगा, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर तो कोयम्बटूर हो गया, आपसे पूछा जाता है उत्तर भारत का मैनचेस्टर। ठीक है, तो बताइए जल्दी से उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? ठीक है, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर तो पता है कोयम्बटूर हो गया, अब उत्तर भारत का मैनचेस्टर कौन कहलाता है बताओ जल्दी से, अभी आंसर करिए आप लोग और बताइए कि उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है। तो उत्तर भारत का मैनचेस्टर जो है यह देखो कहा जाता है कानपुर को, जो कि स्थित है आपका उत्तर प्रदेश में, कानपुर को बोला जाता है। ठीक है, उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर और दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर, दोनों पूछा हुआ है क्वेश्चन, तो ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया गया है कि हरित क्रांति का सर्वाधिक निराशाजनक परिणाम किस फसल में देखने को मिला? In which crop the most disappointing result of the green revolution were seen? मक्का, दलहन, तिलहन या फिर सोयाबीन। हरित क्रांति का जो सर्वाधिक निराशाजनक परिणाम है वह किस फसल में देखने को मिला है? कौन सा ऐसा फसल है जिसमें कि हरित क्रांति का सर्वाधिक निराशाजनक परिणाम देखने को मिला है? चलिए आंसर करें और जल्दी से बताएं क्या होगा यहाँ पे आपका राइट आंसर। तो हरित क्रांति का जो सर्वाधिक निराशाजनक परिणाम है वह देखो देखने को मिला है दलहन में। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी दलहन। अब यहाँ पे बात आती है कि सबसे अच्छा परिणाम किसमें देखने को मिला है हरित क्रांति का भारत में, तो यह देखने को मिला है गेहूं में। याद रखिएगा गेहूं जो वीट होता है इसमें सबसे अच्छा परिणाम इसको देखने को मिला है। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे यह दिया गया है देखो कि मुस्लिमों का पवित्र शहर मक्का किस देश में है? In which country is Mecca the holy city of Muslims? Iran, Iraq, मिस्र या फिर सऊदी अरब। मुस्लिमों का पवित्र शहर जो मक्का है यह किस देश में स्थित है? मुस्लिमों का पवित्र शहर मक्का किस देश में स्थित है?
स्पेशल ऑफर आप सभी के लिए आ चुका है, केवल एक से दो दिन ये स्पेशल ऑफर चलने वाला है, जिसमें आपको 25 मॉडल टेस्ट पेपर और 10 agniveeroriginalpaper 15 जनवरी और 13 नवंबर वाले, जो कि जीडी, मेन मिलिट्री पुलिस और ट्रेड्समैन के लिए है, ये मिल रहा है मात्र उनचास रुपए में, केवल 49 रुपीज़ में। एक और ई बुक जो कि GD, main military police, tradesman, tech, nursing assistant clerk के लिए, इसमें आपका पूरा GK GS, static GK, physics, computer, chemistry, biology, history, geography, polity, economics, computer जो भी आता है वो सारा चीज़ है जीके जीएस का। 4000 प्लस क्वेश्चन है हिंदी इंग्लिश में।
2023 में केवल इसको पढ़ लेना है, सारा GK जीएस आपको इसी किताब में से देखने को मिलेगा। ये मिल रहा है मात्र पचास रुपये में, ये भी स्पेशल ऑफर में। कुछ दिनों पहले इसका प्राइस मालूम है आप सबको नाइन्टी रुपीज़ था, इसका प्राइस नाइन्टी नाइन रुपीज़ था। सीधे आपके लिए स्पेशल ऑफर में कम कर दिया गया है। ये मिल रहा है नब्बे वाला उनचास में और निन्यानवे वाला पचास में। सीधे आपके लिए आधे दाम पे फिफ्टी परसेंट ऑफ में आपको दिया जा रहा है, तो सभी खरीद सकते हो। एक देखो उनचास का है, एक जो है आपका देखो पचास का है। निन्यानवे रुपये में आप इन दोनों किताब को खरीद सकते हैं केवल नाइन्टी नाइन रुपये का पेमेंट करके, जो आज से कुछ दिन पहले आपको एक सौ साठ रुपये का पेमेंट करने पर मिल रहा था। तो नाइन्टी नाइन रुपये का पेमेंट करना है आपको इसी नंबर पर, ये जो नंबर दिख रहा है इसी नंबर पर आपको पेमेंट करके पेमेंट का जो स्क्रीनशॉट है वो सेंड कर देना है व्हाट्सएप पर इसी नंबर पर। उसके बाद आपको जो है ये सेंड कर दिया जाएगा आपके व्हाट्सएप पर ही पीडीएफ फॉर्मेट में। तो मॉडल टेस्ट पेपर जिसमें 25 मॉडल टेस्ट पेपर और 10 agniveeroriginalpaper दिए हुए हैं, ये मिल रहा है मात्र उनचास रुपये का। और 4000 प्लस GK जीएस क्वेश्चन वाला किताब मिल रहा है मात्र पचास रुपये का। दोनों किताब निन्यानवे रुपये में आप सभी ले सकते हैं, दो किताब निन्यानवे रुपये में, जो कि सबसे बेहतरीन रहेगा आपको। और आपको अग्निवीर का पेपर में जो है देखो 50 में से 50 सवाल सही करवाएगा, इसकी गारंटी मैं आपको दे रहा हूँ, क्योंकि पिछले बार जिन बच्चों ने किताब लिया था उनका अपने पेपर में जो है हमारी किताबों को पढ़ के 45 प्लस क्वेश्चन उन्होंने सही किया था। आप सब लोगे तो आप सब 50 आउट ऑफ 50 करोगे।
तो यह देखो आपका स्थित है सऊदी अरब में। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी सऊदी अरब। ठीक है, चलिए अगला सवाल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है आपका यहाँ पे, यह आपको दिया गया है कि सरहुल पर्व का संबंध किस राज्य से है? Sarhul festival is related to which state? Rajasthan, Jharkhand, Madhya Pradesh या फिर पश्चिम बंगाल। जो सरहुल पर्व है यह किस राज्य से संबंधित है? जो सरहुल पर्व है इसका संबंध निम्न में से किस राज्य से है? क्या होगा राइट आंसर? सरहुल पर्व का जो संबंध है किस राज्य से है? तो जो सरहुल पर्व है यह देखो आपका संबंधित है झारखंड से। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी झारखंड। चलिए अगला सवाल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है आपका यहाँ पे कि भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ है? Where is the longest railway platform in India? Mughalsarai, Kharagpur, Howrah या फिर गोरखपुर। भारत का जो सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है यह कहाँ पे स्थित है? भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ है? चलिए आंसर कीजिए सबको और बताइए क्या होगा राइट आंसर। तो लगभग सबको इसका आंसर जान रहे हैं। भारत का जो सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है वो कौन सा है? तो वो है आपका गोरखपुर। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। चलिए अगला सवाल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपको दिया गया है कि मीनाक्षी मंदिर कहाँ अवस्थित है? Where is Meenakshi temple located? Kanchipuram, Tirupati, Madurai या फिर खजुराहो। जो मीनाक्षी मंदिर है यह कहाँ पे स्थित है? जो मीनाक्षी मंदिर है यह कहाँ पे स्थित है? चलिए जल्दी से आंसर कीजिए और सबको बताइए कि जो मीनाक्षी मंदिर है यह कहाँ पे है, कहाँ पर जो है मीनाक्षी मंदिर स्थित है। तो जो मीनाक्षी मंदिर है यह स्थित है मदुरई में। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी मदुरई। चलिए अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे किया गया है, यह है आपका कि निम्न में से कौन सी जनजाति नीलगिरी पहाड़ियों से संबंधित है? Which of the following tribes belongs to the Nilgiri hills? Maria, Asur, Badaga या सहरिया। कौन सी ऐसी जनजाति है जो कि नीलगिरी पहाड़ियों से संबंधित है? एक बात ध्यान में रखिएगा, 2020 का जो पेपर हुआ है 2021 दोनों सालों में दर्रे और फिर आपके अब जनजाति वाले क्वेश्चन जरूर आए हैं तो सभी को ध्यान में रखकर ही पढ़ना है। जनजाति और दर्रे वाले क्वेश्चन सबको क्लियर करने ही करने हैं। तो नीलगिरी पहाड़ियों से संबंधित जो जनजाति है वो है देखो आपकी बदगा, इसी को बटगा भी लिखा जाता है, तो ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे यह दिया गया है कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। Which is the largest union territory of India in term of population? Delhi, Chandigarh, Pondicherry या फिर लक्षद्वीप। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? कौन सा ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जो कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है? तो वह केंद्र शासित प्रदेश है देखो आपका दिल्ली, ठीक है। जो दिल्ली है यह जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, यह आपको दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिला हुआ है कि भारत का सबसे लंबा बांध है। Which is the longest dam in India? Bhakra बांध, नागार्जुन सागर बांध, हीराकुंड बांध या फिर कोसी बांध। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? कौन सा ऐसा बांध है जो कि भारत का सबसे बड़ा बांध है? क्या होगा राइट आंसर? भारत का सबसे लंबा बांध जो है निम्न में से कौन सा है? क्या होगा? तो भारत का जो सबसे लंबा बांध है वो है देखो आपका हीराकुंड बांध। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी हीराकुंड बांध। अब देखिए यहाँ पे बात आती है, बहुत बार एक क्वेश्चन पूछा गया हीराकुंड बांध किस राज्य में है? तो यह देखो आपका उड़ीसा राज्य में है, ठीक है, याद रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत बार इंडियन आर्मी ने किया है। भारत का जो सबसे लंबा बांध है वो हीराकुंड बांध है, कहाँ पर है? तो उड़ीसा में है। अब उड़ीसा में किस नदी पर है? तो उड़ीसा में जो है ये देखो आपका महानदी पे है। क्या होगा राइट आंसर? तो महानदी, ठीक है, उड़ीसा में महानदी पर स्थित है, ठीक है। चलिए अगले सवाल को करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपको यहाँ पे दिया गया है कि निम्न में से किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? Which of the following state has the highest per capita income? Goa, Punjab, Maharashtra या फिर गुजरात। कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? कौन सा ऐसा राज्य है जिसका प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? सबको आंसर करना और बताना है क्या होगा राइट आंसर। निम्न में से किस राज्य की जो है प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? आपका गोवा, जो गोवा राज्य है इसकी प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे अगला सवाल आपको दिया गया है कि खैबर का दर्रा कहाँ है? Where is Khyber pass? Bhutan, Bangladesh, Bharat या फिर पाकिस्तान। जो खैबर का दर्रा है यह कहाँ पर स्थित है? जो खैबर दर्रा है यह कहाँ पर है? तो जो खैबर पास, जो खैबर दर्रा है यह देखो आपका स्थित है पाकिस्तान में। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी पाकिस्तान, ठीक है। चलिए अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिला हुआ है देखो कि भारत का सर्वाधिक नगरीकरण वाला राज्य है। Which is the most urbanised state of India? Paschim Bengal, Maharashtra, Gujarat या गोवा। भारत का सर्वाधिक नगरीकरण वाला राज्य कौन सा है? कौन सा ऐसा राज्य है जो कि भारत का सबसे नगरीकृत राज्य है? तो देखिए भारत का जो सबसे नगरीकृत या फिर नगरीकरण वाला जो राज्य है वो है आपका गोवा। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी गोवा, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है। ये क्वेश्चन है आपका देखो बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन इंडियन आर्मी का, बहुत बार इसे पूछा जाता है। गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है?
By what name is the is the combined stream of Ganga and Brahmaputra known? Padma, Jamuna, मेघना या सांगपो। गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा जो है उसको किस नाम से जाना जाता है? गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा को किस नाम से जाना जाता है? चलिए आंसर करें और बताइए क्या होगा राइट आंसर। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र की जो संयुक्त जलधारा है उसको देखो मेघना के नाम से जाना जाता है। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी मेघना। इंडियन आर्मी का मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। अब ध्यान में रखिएगा कि गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा को मेघना बोलते हैं। अब जो जमुना है यह बोला जाता है ब्रह्मपुत्रा को बांग्लादेश में, ठीक है, याद रखिएगा ब्रह्मपुत्र नदी को जो है बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानते हैं और गंगा नदी को जो है बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जानते हैं, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और इन दोनों के संयुक्त जलधारा को जो है किस नाम से, तो मेघना के नाम से जाना जाता है, ध्यान में रखिएगा। जमुना बांग्लादेश में जो है ब्रह्मपुत्रा को जमुना के नाम से जाना जाता है और बांग्लादेश में गंगा को पद्मा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और ऐसे गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा को मेघना कहते हैं। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे यह दिया गया है देखो कि लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? In which state Loktak lake is situated? Sikkim, Manipur, Orissa या मिजोरम। जो लोकटक झील है यह किस राज्य में स्थित है? जो लोकटक झील है यह कहाँ पे है? क्या होगा राइट आंसर? जो लोकटक झील है यह किस राज्य में है, बताइए जल्दी से। तो जो लोकटक झील है यह देखो आपका स्थित है मणिपुर में। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी मणिपुर। चलिए अगले सवाल को करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है, ये है आपका कि चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? Where is Chandraprabha wildlife sanctuary located? Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Uttarakhand या फिर उड़ीसा। जो चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य है यह कहाँ पर स्थित है? जो चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य है यह कहाँ पे है? क्या होगा राइट आंसर? जो चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य है यह कहाँ पे स्थित है? चलिए बताइए सबको। तो जो चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य है यह देखो आपका स्थित है उत्तर प्रदेश में। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए यूपी उत्तर प्रदेश। चलिए अगला सवाल है आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत में अवरक का सर्वाधिक उत्पादक राज्य है। Which state is the largest producer of mica in India? Jharkhand, Rajasthan, Orissa या आंध्र प्रदेश। भारत में जो अवरक है, जो माइका है, इसका सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? कौन सा ऐसा राज्य है जहां पर कि अवरक का सबसे अधिक उत्पादन होता है? तो ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन आपके लिए मैं आज का होमवर्क कर रहा हूं। इसका आंसर आपसे मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे यह दिया गया है कि गारो जनजाति है, गारो ट्राइब असम की, मणिपुर की, मिजोरम की या फिर मेघालय की। जो गारो जनजाति है यह कहाँ की है? जो गारो जनजाति है यह कहाँ की है? क्या होगा राइट आंसर? जो गारो जनजाति है यह कहाँ की है? तो जो गारो जनजाति है क्या होगा राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर है देखो ऑप्शन डी मेघालय। जो गारो जनजाति है यह कहाँ की है? तो यह मेघालय की है।
चलिए अगला सवाल है आपका यहाँ पे, यह आपको दिया गया है, देखो क्वेश्चन किया गया है कि रबी फसलें के मौसम में उगाई जाती हैं। Rabi crops are grown in the season of गर्मी, वर्षा, सर्दी या वसंत। जो रबी फसलें हैं यह किस मौसम में उगाई जाती हैं? जो रबी फसलें हैं यह किस मौसम में उत्पादित होती हैं? क्या होगा राइट आंसर? जो रबी फसलें हैं यह किस मौसम में उगाई जाती हैं? तो जो रबी फसलें हैं यह देखो सर्दी के मौसम में उगाई जाती हैं। क्या हो गया? तो ऑप्शन सी सर्दी। चलिए अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया गया है, ये क्वेश्चन है आपका कि सरिस्का पक्षी विहार कहाँ अवस्थित है? Where is Sariska bird sanctuary located? Haryana, Gujarat, Rajasthan या फिर मध्य प्रदेश। जो सरिस्का पक्षी विहार है यह कहाँ पे है? जो सरिस्का पक्षी विहार है यह कहाँ पे अवस्थित है? तो जो सरिस्का पक्षी विहार है यह देखो आपका अवस्थित है राजस्थान में। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी राजस्थान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, अगला सवाल आपको दिया गया है, ये क्वेश्चन है कि किस देश को उगते हुए सूर्य की भूमि कहा जाता है? Which country is called the land of rising sun? Norway, Britain, Japan या न्यूजीलैंड। किस देश को जो है उगते सूर्य की भूमि बोलते हैं? किस देश को जो है उगते सूर्य की भूमि के नाम से जाना जाता है? क्या होगा यहाँ पे बताइए जल्दी से, उगते सूर्य की भूमि जो है किस देश को कहा जाता है? तो उगते सूर्य की भूमि जो है यह कहा जाता है जापान को। क्या हो गया हमारा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। ये है आपका यहाँ पे देखो कि विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है। Where is the rainiest place in the world? कौन सा है? यूनियन द्वीप है, अमेजन घाटी है, मासिन राम है या फिर चेरापूंजी है। विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान निम्नलिखित में से कौन सा है? क्या होगा राइट आंसर? चलिए बताइए सबको, विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान जो है कौन सा है? तो देखिए विश्व में जो सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है कौन सा है? तो वह है आपका देखो मासिन राम। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी मासिन राम। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। ये है आपका यहाँ पे दिया हुआ है देखो कि जनसंख्या के आकार की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है। Which is the smallest state in term of population size? Sikkim, Tripura, Goa या मिजोरम। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? कौन सा ऐसा राज्य है जो कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है? तो जनसंख्या की दृष्टि से जो भारत का सबसे छोटा राज्य है वो है देखो सिक्किम। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए सिक्किम। अब याद रखिएगा जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा हो गया सिक्किम और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जो है, क्षेत्रफल की दृष्टि से छोटा, ठीक है, क्षेत्रफल से छोटा, क्षेत्रफल की दृष्टि से जो छोटा है वो है आपका गोवा, और जनसंख्या से छोटा कौन सा हो गया? तो वो हो गया सिक्किम। हो गया सभी का। चलिए अब जो है आज का लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आपका कि सांची का महान स्तूप है। सांची स्तूपा Great stupa of Sanchi Uttar Pradesh में, मध्य प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में या फिर आंध्र प्रदेश में। जो सांची का महान स्तूप है यह कहाँ पे स्थित है? जो सांची का महान स्तूप है यह कहाँ पे है? क्या होगा राइट आंसर? जो सांची का, जो सांची का महान स्तूप है यह कहाँ पे स्थित है? तो सांची का जो महान स्तूप है यह देखो स्थित है मध्य प्रदेश में। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी मध्य प्रदेश।
25 मॉडल टेस्ट पेपर और 10 agniveeroriginalpaper जो कि जीडी मेन मिलिट्री पुलिस और ट्रेड्समैन का है, ये आपको मिल रहा है मात्र उनचास रुपए में। आज से कुछ दिन पहले यही आपको मिल रहा था नब्बे रुपए में, सीधे आपके लिए आधे प्राइस में स्पेशल ऑफर के अनुसार दिया जा रहा है बस कुछ दिनों के लिए। इसमें फुल सॉल्यूशन है, मैथ रीजनिंग का हिंदी इंग्लिश में कंप्लीट दिया हुआ है। Army GD main military police tradesman tech nursing assistant clerk का जो जीके जीएस क्वेश्चन का किताब था जिसमें चार हज़ार प्लस क्वेश्चन दिए हुए थे टॉपिक वाइज कर करके static GK, physics, chemistry, biology, history, geography, polity, economics, computer, ये हिंदी इंग्लिश दिनों में है। 2023 में सारा जीके जीएस आपको यहीं से देखने को मिलेगा। ये मिल रहा है केवल पचास रुपए में, ये भी आपको स्पेशल ऑफर के अनुसार जो कि केवल एक से दो दिन आपका ऑफर अभी चलने वाला है। तो जितने भी लोगों को किताब लेना है बिल्कुल सही समय आ चुका है ई बुक खरीदने के लिए। ये आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेगा, बिल्कुल राइट टाइम है। एक उनचास रुपये का, एक पचास रुपये का, दोनों खरीद सकते हो मात्र निन्यानवे रुपये में। नाइन्टी नाइन रुपये का पेमेंट क्या करना है, दोनों खरीदने के लिए आपको करना है निन्यानवे रुपये का पेमेंट। इसी नंबर पर जो नंबर दिख रहा है फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे पर पेमेंट कर सकते हो और इसी नंबर पर आपको व्हाट्सएप पर स्क्रीनशॉट सेंड कर देना है, उसके बाद आपको ये मिल जाएगा। तो दोनों किताब मिल रहा है केवल निन्यानवे रुपये में। आज से कुछ दिन पहले यही मिल रहा था एक सौ साठ रुपये में। बिल्कुल सही समय आ चुका है अगर लेना चाह रहे हो और अपना स्कोर पचास आउट ऑफ पचास सवाल सही करना चाह रहे हो तो, क्योंकि पिछले बार जिन भी बच्चों ने किताब लिया था उन्होंने देखो अपने पेपर में हमारी किताब को करके 45 प्लस क्वेश्चन सही किया था 50 में से। इस बार आपको उनसे भी ज़्यादा मटेरियल दिया जा रहा है, तो आप सब 50 आउट ऑफ 50, 50 में से 50 सवाल सही करोगे, आपके आर्मी पेपर में मैच होंगे। इस किताब में से देखो मैथ का 15 सवाल आपका मैच हो जाएगा पेपर में और रीजनिंग का 5 सवाल आपका पेपर में मैच हो जाएगा। और इस किताब में से जो है जीके का 15 सवाल और जीएस का 15 सवाल आपका मैच हो जाएगा। टोटल जो भी दोनों किताब लेंगे, दोनों किताब के लिए निन्यानवे रुपये का पेमेंट करना है इसी नंबर पर और पेमेंट का स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप पर सेंड कर देना है। निन्यानवे रुपये का जितना भी लोग पेमेंट करोगे सभी अपना पेपर में 50 में से 50 सवाल सही करके आओगे। तो सभी लोग इस ई बुक को बाई जरूर कर।